विद्ध्यार्धी मित्रू गुड मॉनिंग। आजे अपने सब्जेक्ट भी एमा चेप्टर फाइव दंदा किये वेवस्ताना स्वरूपों एमा पेल्लू वयक्तिक माली कीनो दंदो बीजू हुएफ औने त्रीजो भागीदारी। वयक्तिक माली की एटले के व्यक्ति पोतेज ए दंदानो माली खोय। पने भागीदार एटले के कोई पन दंदो भागीदारी थी बे एक ये तेथी वधू व्यक्तियों साथे मणी ने जे दंदो शरू करे। एने भागीदारी थी सरू करेलो दंदो। अवे आपने एनना प्रकारों जोई। पेलो छे सक्रिय भागीदार। भागीदारी ना काईदा मुझब जे व्यक्ति भागीदार बने। इटले आपने आगर जोय। तुके आनो एक लेखित करार होय। जरे भागीदारी थी धंदो करो होय। त्यारे एक आइदा मुझब लेखित करार कराओ पड़ी। इटले जे व्यक्ति भागीदार बने। अने पेडी ना संचालन मा सक्रिय रस लई काम करे। त्याने शक्रिय भागीदार केवाई। एटले जे भागीदार सक्रिय रोस लईने काम करे एतेने सक्रिय भागीदार केवाए। आवो भागीदार नफा नुक्षान मा नक्की थाएलो हिस्सो मेडवेजे। अवे अपने में तमने आगर लेक्चर मा कई उद्धू के केटलीक वारे उपन बने के भागीदार सर्खा इस्सा धरावता होए। केटलीक वार कोईक भागीदार पांट टका अयनों इस्सो धरावे। 10 टका, केटलाक 15 टका मा होए। 20 टका मा होए। इटले आरी ते एमना न हक्की थाएलू होए। ए टका वारी प्रमाणे एमने नफा नुक्सान नों हिस्सो मले। पेडी ना कारियोग माटे ते अन्य भागीदारी नों भागीदारों नों एजंड गणाये छे। अवे नंबर 2 निस्क्रिय भागीदार। जे भागीदार भागीदारी करार द्वा पेडी नों भागीदार भने। नफो नुक्सान पोगवे। परन्तु पेडी ना संचालन में सक्रिय रिते भाग लेतों न होए। तेने निस्क्रिय के सुषूप्त भागीदार पण कहे छे। शक्रिय एटले जे पेडी ना संचालन में सक्रिय रस लाइने काम करे। एने स सक्रिय केवाई ए अने निस्क्रिय बागीदार एटले शूं बागीदारी करार करयो छे एमा पेडीनों बागीदार बने नफान उक्सान पन भोगवे पन ए पेडीना संचालनमा सक्रिय रिते भाग लेतो नथी एटले तेने निस्क्रिय बागीदार के सुषुप्त बागीद आवो बागीदा निस्क्री होवा छत्ता बीजा बागीदारों नी जेम पेडी मा तेनी जवाबदारी अमरिया दित रहे छें। पेलो जोए सक्री बागीदारों बीजो निस्क्री होवा तेनी जवाबदारी अमरिया दित रहे छें। आवो माटे कोई प्रतिस्टित व्यक्ति पोताना नामनो पेडी ने उप्योग करवा दे तो तेने नामनो भागीदार कहें छे। बड़ाबर कोई सरस दंदो जामेलो छे कोई एकमनो तो ए दंदा की एकमनो मालिक छे एनी नामनो उप्योग करवा कोई नव दंदो शरू करें छे। व्यक्ति ने आपे त्यारे ए प्रकार छे याने नामनो भागीदार कहें छे। नामनो भागीदार पेडी मा मुडी लावतो न थी। ते मात्र पेडी ने पोताना नामनो उप्योग करवा आपे छे। जेती पेडी नी शाकमा वधार हो थाए। बराबर आविदीते कोई प्रतिष्ठित कम्पनी होए ए पोताना नामनो उप्योग करवा दे। तो घणिवार आपने क्यों होए छे कि कोई फेमस ब्रांड होए तो आपने नाम थी जमूक वस्तु तो खरी दिये शे। बराबर कोई नवी सरू थाई होए कोई कम्पनी के कोई वस्तु के एवी नवी होए तो आपने थोड़ू विचारिये क्या आनू सारू आवतु होशे के नहीं आवतु होए। एटले आपने जल्दी एमा पड़ता नथी पन जे फेमस ब्रांड वाड़ी वस्तु होए आपने तरत तश खरी दि लईये छे। एटले अईया नाम नो बागीदार। जेती पेडी नी शाक्मा वदारो थाई। एटले जे नवी पेडी खुली छे। एटले पेली फेमस कमपनी एणू नाम आपय। एटले एणी शाक्मा वदारो थाई छे। परन्तु तेनी जवाबदारी अन्य बागीदारो नी जेम अमरियादीत रहे छे। एणी जवाबदारी तो पाची अमरियादीत तजरे। आम केवाई खाली नाम नो भागीदार। एटले एणी कमपनी नू नाम आज जे नवी स्थपाती पेडी छे एणने आपय छे। नमबर चार मात्र नफानो भागीदार। जेरे कोई व्यक्तिनी खास आवडद के ग्णान तता अनुबवनो लाब लेवा माटे त्याने पेडी मा भागीदार बनाव मावे त्यारे त्याने नफानो भागीदार कहे छे। बराबर केटलीक वखते हुँ थाई के कोई व्यक्ति मा आवडद धन्दो करवानी आवडद ग्णान अनुबव छे। तो बाकीना जे पागीदारो छे ए आ व्यक्तिनी आवडद ग्णान अने अनुबवनो लाब ले छे। अने त्याने पेडी मा भागीदार बनावे छे। त्यारे एने सुकेवाई नफानो भागीदार। नफानो भागीदार पेडी मा मुड़ी लावे के न लावे। छत्ता पन त्याने नफामा लाब आप्पामा आवे छे। पेडिना नुक्षान मा त्यानो कोई भाग हतो नथी, औने पेडिनी नुक्षान जाए तो येने कोई येने नुक्षाननी भरपाई करवानी हती नथी, नफो मड़े कंप्णीने नफो थाय, तो ये नफा मा येने लाब आप्वमा आवे छे, 5. मानी लिलेल भागीदार जे व्यक्ति ये भागीदारी करार करेलो न होई पेडी मा मूडी लावतो न होई तेमाद नफामा भाग पण मेडवतो न होई परन्तु तेना वर्तनने आदारे त्राहीत व्यक्ति जेने भागीदार तरीके मानी लेचे तेने मानी लिदेलो भागीदार केवाई बराबर आमा जो एनु कसुच नथी ये नथी मूडी लावतो नथी नफामा भाग लेतो बराबर खाली तेना वर्तन ने आदारे त्राहित व्यक्ती जेने भागीदार तरीके मानीले छे तेने मानीली देलो भागीदार केवाई छे संचालन के नफामा भाग नई लेवा छता त्राहित व्यक्ति तेनी शाखने द्यानमा लई पेडी साथे वेवार करती हो बाती तेनी जवाबदारी अमर्यादित बने छे यानो संचालन मा पण कई फाडो नथी बरावन नफामा अए पण भाग लेतो नई पण यानी जवाबदारी अमर्यादित रे छे अवे आगर छट्ठो प्रकार सगीर भागीदार इटले के माईनोर जे अडार वर्षती उच्छी उम्मर छे जेनी पूक्त नथी एवो सगीर भागीदार भारतिय काईदानी जोगवाई अनुसार मात्र पूक्त वाईनी व्यक्तिच करार करवा माटी समर्थ बने छे कारण के एने ज बदा काईदा कियो बाबवतों नी खबर होये इटले आवी सगीर व्यक्ति छे तेथी पूक्त वाईनी व्यक्ति भागीदार बनी शके छे श्तगीर व्यक्ति नई केम सगीर व्यक्ति भागीदार ना मनी शके कारण के एनी काईदानी जे जोगवाईयो छे एनी कई माहीती होती नथी एटले ए भागीदार बनी शके नई जो कोई भागीदार मृत्यू पामे तो तेना सगीर वाड़क ने आरीते भागीदार बनावी शकाए सगीर भागीदार आमतो हुए ने इपण भागीदार नू मृत्ति तो है छे अने यानू जे संतान छे अजी सगीर छे तो आविरी ते याने भागीदार बनावी शकाए सगीर भागीदार ने पेडी नू देवु चुकवानी अंगत जवाबदारी होती नथी जे माइनोर हुए पार्टनर याने पेडी नू देवु चुकवानी जवाबदारी होती नथी सगीर पागीदार नी अंगत मिलकतो लेंडारो टोचमा लएशकता नथी जे कोई बार कम्पनी ने देवु थयु होए धन्दा की एकम ने देवु थयु होए तो आवोजे सगीर पागीदार छे यानी अंगत मिलकतने टोचमा लएशकता नथी ज्यारे ते पुक्त अम्मनो थाए त्यारे ते इच्छे तो बिजा भागीदानी जेम सामाने भागीदार बनी शके छे जो ए मोटो थाए पुक्त वईनो थाए त्यारे इच्छे तो ए बिजा भागीदानी जेम सामाने भागीदार बनी शके छे बागी दारी पेड़ी ना प्रकारू चार प्रकारू आपेला छे स्वारी, A, B, C पेलू छे मुदत अनुसर जवाबदारी अनुसर औने नोधनी अनुसर आव मारी जे बुखनू में पेज मुख्यू छे ए जुनी चौपडी छे एटले एमा चार प्रकारू आपेला छे दंदा अनुसर पन छे एटले आपने याँ आपनी चौपडी मां त्रोण प्रकार ना छे કે મુદત અનુસાર જવાબદારી અનુસાર અને નોધણી અનુસાર આ ભાગિદારી પેડી ના પ્રકારો છે એમુા પેલુ મુદત અનુસાર એના ત્રણ પ્રકારો છે અઇચ્છીક ભાગિદારી પેડી મુદતી ભાગિદારી પેડી અને નિશ્ચિત કાર્ય માટેની ભાગિદારી પેડી એટલે આરી તે મુદત એટલે સમ્ય બરાબર જવાબદારી અને નદણી આ ભાગિદારી પેડી ના પ્રકારો છે એમાં પેલ્લો છે મુદત અનુસાર અહ્છીક ભાગિદારી પેડી આ પ્રકાર્ણી ભાગિદારી માં પેડી નું આયુશ બાગિદારુની ઇચ્છા ઉપર અહલંબે છે એના ઉપર આદાર તેમાં સમાય મર્યાદા નકી વતી નથી એટલે આજે અહ્છેક ભાગિદારી પેડી છે એમાં સમાયાં નકી વતી નથી જેયાં સુધી ભાગિદારો વત્ચે સૂલે અને સમફ હોય તેયાં સુધી પેડી ચાલે છે બરાબર સમ્ફોય આમે ભાગિદારી નો દંદો કેઓ હોય જો તમે સમથી કામ કરો હડી મળી ને કામ કરો સૂલે ને સમ્ફ હોય ત્યાં સોધી પેડી ચાલે છે જો કોઈ પણ ભાગિદાર પેડી નું વિસરજન કરવાઈ છે તો ત્યા મુજબ નોટી સાપમાની અને એનો વિસરજન કરાવી શકે એટલે મૂદત અનુસાર જે છે પેડી નો પ્રકાર એમાં પેલું છે અઈચેક ભાગિદારી પેડી હવે નૂબર બે મૂદતી ભાગિદારી પેડી જેરે ભાગિદારી કરારમાં ભાગિદારી ની મૂદત અગાઉં થી નખી કરવામાં આભી હોય ત્યારે તેને મૂદત ભાગિદારી કેવાય મૂદત પૂરી થતા પેડી નું આપો આપં વિસરજન થાય છે એતલે અમુક નકી આ મૂદતી ભાગિ ભાગિદારો સમમત થાય તો તેની મુદત વધારી શકાય છે બરાબર સમાઈ પૂરો થાય જે પણ જો ભાગિદારો ઇછ જે તો એ મુદત ને વધારી શકાય છે એટલે આને કેવાય મુદતી ભાગિદારી પેટી હવે ત્રી જો જે નીસ્ચિત કારીય માટે ની ભાગિદારી પેટી નીસ્ચિત એટલે નકી ભાગિદારી કરારી દવારા કોઈ નીસ્ચિત કારીય કરવા માટે ભાગિદારી પેટી ની સ્થાપના કરવા માવે આવી પેડી નુ આપો આપ વિસરજન થાય છે દાખલા તરી કે પૂલ રોળ નેર આબદા બાંત કામ માટે ની છે ની સીત કાર્ય માટેની ભાગિદારી પેડી એટલે અહ્યાશુ યાદરાકફાનું આ દરેકમાં અહ્છિક ભાગિદારી પેડી એટલે જે ભાગિદારો છે એમ નામાં જ્યાં સુધી સંપણે સુલેથી કામ કરે ત્યાં આપો આપેનું વિસર્જન થાય પણ ભાગિદારો ઇછે તો એની મુદત વધારી છકાય અને નિષ્ચિત કારીય માટે આભી હોય અને કાર્ય પૂરુ થાય એટલે આપો આપેનું વિસર્જન થઈ જઈ હવે બી એટલે જવાબદારી અનુસાર હવે આપણે આનાં બીજા પ્રકાર નેક્ટ લેક્ચર માં જોઈ શું